नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे टेस्टी टेस्टी पेड़े। जैसा कि जन्माष्टमी आ रही है, रक्षाबंधन आ रही है, तो इन त्योहारों पर आप ये पेड़े इजीली बना सकते हैं। बहुत ही आसान है बनाना भी। तो चलिए बनाते हैं आज के पेड़े। पेड़े दोस्तों बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे आपको। बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं और बच्चों को क्या बड़ों को भी ये बहुत ही पसंद आते हैं। तो चलिए बना लेते हैं आज के पेड़े। पेड़े बनाने के लिए दोस्तों मुझे यहाँ पर चाहिए एक कढ़ाई। ये मैंने गैस पर रख दी है और इसमें डाल लेते हैं चार चम्मच घी। देसी घी ले लीजिए, क्योंकि स्वीट बनाते वक्त अगर आप देसी घी का प्रयोग करें तो वो बढ़िया रहता है। आपकी स्वीट जो है बहुत ही अच्छी बनती है, पेड़े हो या बर्फी, देसी घी में बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो अब गैस कर दीजिए बंद। अब आपने आधा किलो इसमें दूध डालना है, जैसा कि मैं डाल रही हूँ। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। और दोस्तों अब इसमें डालेंगे हम milk powder. Milk powder आप कोई सी भी कंपनी का ले सकते हैं। मैंने ये दो कप milk powder लिया है। तो इस तरीके से milk powder ले लिया है और गैस मैंने बंद ही कर रखी है अभी, और इसको मिलाते रहें। इसमें गुठलियां नहीं पड़नी चाहिए। यदि गैस आप ऑन कर देंगे तो गर्म दूध में इसकी गुठलियां पड़ सकती हैं, तो इसलिए मैं गैस बंद करके इसको अच्छे से मिक्स कर लूंगी। ये देखिए दोस्तों, मेरा मिक्स हो चुका है। मिक्स करने के बाद आपने गैस को ऑन कर देना है और सिम गैस पर इसे पकाना है। मैंने दो कप इसमें milk powder डाला है और आधा किलो मैंने दूध लिया है। तो इस तरीके से आपने इसको पकाना है। दोस्तों इसका थोड़ी देर में ही खोआ सा निकलने लगेगा। जैसे हमें इंस्टेंट खोए की जरूरत पड़ती है, मावे की जरूरत पड़ती है, तो हम इसी तरीके से मावा निकालते हैं। और जैसे कि त्योहार अभी आ रहे हैं तो इतना टाइम नहीं होता खोआ निकालने के लिए दूध में से, तो हम इंस्टेंट खोआ निकाल कर उसके पेड़े बना लेते हैं। पेड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट पेड़े लगते हैं। तो इसको चलाते रहें, चलाना नहीं छोड़ना है आपने। जो साइडों पे दूध चिपक जाता है इसे भी आप निकाल लीजिए। दोस्तों वैसे तो मेजरमेंट होता है, जितना आपने दूध लेना है उतना ही milk powder ले लीजिए। इस तरह से आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ आधा किलो दूध लिया है और दो कप मैंने milk powder लिया है, ताकि मेरे पेड़ों में से असली मावे वाला टेस्ट आए। तो इस तरीके से मैंने लिया है दूध और milk powder. इनको अच्छे से आपने पकाना है। लो टू मीडियम गैस पर इसे पकाते रहें। ये देखिए दोस्तों, जैसे कि मैं पका रही हूँ, धीरे धीरे ये टाइट सा होने लगेगा, बिल्कुल मावे की फॉर्म में आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए दोस्तों, पाँच मिनट में ही मेरा मावा निकल कर तैयार है। आपके पाँच से दस मिनट लग जाएंगे इसको मावे को निकालते वक्त। लो टू मीडियम गैस पर ही आपने इसे पकाना है। अब क्या करेंगे, जैसे कि मेरा मावा बनकर रेडी है, बिल्कुल टाइट सा हो चुका है। अब गैस कर देंगे बंद और बंद गैस पर भी आपने इसको चलाते रहना है, क्योंकि ये नीचे से गर्म है। अब इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं, क्योंकि इसमें ये गर्म ही रहेगा। हम किसी ट्रे में या थाली वगैरह में इसे निकाल लेते हैं। ये मैंने निकाल लिया है और इसे ठंडा होने देते हैं। थोड़ी देर में ही ये ठंडा हो जाएगा। जैसे कि आप 15 मिनट इसको रेस्ट के लिए छोड़ दें। 15 मिनट के बाद ये हाथ लगाने के लायक हो जाएगा। इसके हम फिर पेड़े बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों, 15 मिनट के बाद मेरा ये ठंडा हो चुका है। अब इसको हाथ लगा रही हूँ, इजीली हाथ लग रहे हैं इसको। तो इसमें डाल लेती हूँ मैं टेस्ट के लिए इलायची पाउडर और डाल लेते हैं इसमें बूरा, या फिर आप शुगर पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने बूरा डाला है। बूरा आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लें कि आप कितना मीठा पसंद करते हैं कितना नहीं। वैसे तो जितना आपने मावा लिया है उससे आधा तो मीठा होना ही चाहिए, लेकिन मैं यहाँ उससे कम ले रही हूँ क्योंकि मैंने ये ज़्यादा मीठे नहीं बनाने हैं। मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लें, कम या ज़्यादा मीठा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मीठा कम ही लिया है। अब दोस्तों मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नारियल का बुरादा। मैं इसे पहले भी डाल सकती थी, लेकिन मैं अभी इसी टाइम डाल रही हूँ। अब आपने इसको मिक्स कर देना है अच्छे से और हाथ पर लगाना है घी, ताकि ये हमारे हाथ पर ना चिपके। और इसके थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेना है इस तरीके से और इसका पेड़ा सा बना लेना है और बीच में थोड़ा सा उंगली से इस तरह कर दे ताकि इसमें हम ड्राई फ्रूट लगा सकें। ये देखिए दोस्तों, मेरे पेड़े बन चुके हैं बहुत ही इजी तरीके से, ना कोई झंझट ना ज़्यादा टाइम लगेगा आपको बनाने में। तो इस तरीके से मेरे ये पेड़े बनकर तैयार हैं, आप देख रहे हैं। अब मैं इनमें सब में पिस्ता लगा लेती हूँ। पिस्ता लगा लें आप, या फिर बादाम लगा लें, या फिर आप कलर भी लगा सकते हैं। ये देखिए मेरे पेड़े बनकर तैयार हैं और मैं इनमें पिस्ता लगा रही हूँ। ये मैंने पिस्ता लगा लिया है। थोड़े में मैं केसर भी लगा लेती हूँ इस तरीके से। केसर से भी बहुत ही टेस्टी पेड़ा बनता है। तो इस तरीके से मेरे सारे पेड़े बनकर तैयार हैं और आप भी दोस्तों इसी तरीके से आप अपने घर में पेड़े बना सकते हैं। पेड़े बनाने के लिए ज़्यादा भी कुछ सामान आपको नहीं चाहिए, बस Milk powder चाहिए, दूध चाहिए और कोकोनट बुरादा चाहिए। कोकोनट बुरादा जो डालेंगे हम वो बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, या फिर इलायची पाउडर हमने लिया है वो भी आप स्किप कर सकते हैं। ओनली Milk powder और मिल्क से ये पेड़े बना सकते हैं बहुत ही कम टाइम में और इजी तरीके से आप बना सकते हैं और पूरे परिवार को खुश कर सकते हैं इन पेड़ों से। दोस्तों इस जन्माष्टमी और रक्षाबंधन आप भी इन पेड़ों को इस तरीके से अपने घर में जरूर बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना कि आपके पेड़े कैसे बने हैं। तो दोस्तों ऐसी ही रेसिपी लेकर हम आपके लिए आते रहेंगे। ऐसी ऐसी रेसिपीज देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।